Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 25 मई से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं साथ में वो भी मैं आपको बताती हूँ। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएंगी और इस लेक्चर की pdf भी आपको यहाँ मिल जाएगी। यह आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोट है, नशा मेहनत की करो ताकि आपको बीमारी भी सक्सेस वाली लगे। तो इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, Who has won the title of Formula One race Spanish Grand Prix 2022? Formula One race Spanish Grand Prix 2022 का जो टाइटल है ये किसने जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर है मैक्स वर्स्टेपेन के द्वारा ये जीता गया है। सी इसका करेक्ट आंसर है। रेड बुल के ये ड्राइवर है और नीदरलैंड के हैं। चलिए डिटेल से बात करें तो फॉर्मूला वन विश्व चैंपियन मैक्स वर्स्टेपेन ने रेड बुल में स्पेनिश ग्रैंड प्री जीतकर फेरारी के चार्ल्स लेक्लर से शीर्ष पर कब्जा कर लिया है, जो सर्किट डी बार्सिलोना कैटालुन्या में नेतृत्व करते हुए एक इंजन की विफलता के साथ में सेवानिवृत्त हुए और मैक्सिकन सर्जियो पेरेस 13 सेकंड पीछे रहकर दूसरे स्थान पे ये रहे हैं। ब्रिटेन के जॉर्ज रसेल एक पुनर्जीवित मर्सिडीज के लिए तीसरे स्थान पे इस टूर्नामेंट के अंदर रहे हैं। चलिए top 5 winners of Formula One world championship 2022 की बात करें। जो फॉर्मूला वन वर्ल्ड चैंपियनशिप है 2022 के, उनके टॉप 5 विजेताओं के नाम के बारे में हम जानें तो जो मियामी ग्रैंड प्रिक्स 2022 है ये किसने जीता था? मैक्स वर्स्टेपेन के द्वारा ही जीता गया था। ये रेड बुल के ड्राइवर है और नीदरलैंड के रहने वाले हैं। जो बहरीन ग्रैंड प्रिक्स है ये चार्ल्स लेक्लर के द्वारा जीता गया है और ये फेरारी के ड्राइवर है और मोनाको के है। सऊदी अरेबिया ग्रैंड प्रिक्स 2022 किसने जीता है? तो ये भी मैक्स वर्स्टेपेन के द्वारा जीता गया है। ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स 2022 जीता है चार्ल्स लेक्लर के द्वारा। और जो एमिलिया रोमेंगा ग्रैंड प्रिक्स है ये किसने जीता है? तो ये भी मैक्स वर्स्टेपेन के द्वारा जीता गया है। और अब मैक्स वर्स्टेपेन के द्वारा जो स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स है 2022 का जो टाइटल है ये भी इन्होंने जीत लिया है। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, who is the MD and CEO of the technical company Infosys? तकनीकी कंपनी इन्फोसिस के एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है सलील पारिख बने हैं। सी इसका करेक्ट आंसर है। IT प्रमुख इन्फोसिस ने घोषणा की है कि उनके निदेशक मंडल ने सलील एस पारेख को कंपनी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया है।
और 1 जुलाई 2022 से प्रभावी पाँच साल की अवधि के लिए 31 मार्च 2027 तक शेयर धारक के अनुमोदक के अधीन फिर से नियुक्त किया गया है और ये नामांकन और परिश्रमिक समिति की सिफारिशों पर आधारित है और शेयर धारकों के अनुमोदन के अधीन है। सलील पारेख जनवरी 2018 से इन्फोसिस के मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंध निदेशक है और पिछले चार वर्षों में सफलतापूर्वक इन्फोसिस का नेतृत्व इन्होंने किया है और उनके पास आईटी सेवा उद्योग में 30 से अधिक वर्षों का वैश्विक अनुभव भी है। इन्फोसिस की बात करें, one of the largest IT companies in India, इसकी जो स्थापना है ये 7 जुलाई 1981 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर बेंगलोर के अंदर है और इसके प्रेसिडेंट है Nandan Nilekani. Third number question है, the fourth edition of coordinated patrol exercise Corpate 2022 between India and which countries navy has started. Bharat और किस देश की नौसेना के बीच समन्वित गश्ती अभ्यास कॉर्पोरेट 2022 का चौथा संस्करण शुरू हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर है बांग्लादेश के साथ में हुआ है। डी इसका करेक्ट आंसर है। Indian navy Bangladesh navy coordinated patrol का चौथा संस्करण इन्होंने शुरू किया है। गश्ती अभ्यास बंगाल की उत्तरी खाड़ी में शुरू हुआ है और 22 से 23 मई के बीच में ये जारी रहेगा। दोनों इकाइयां अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सीमा रेखा पर संयुक्त गश्त करेगी और पिछला आईएनबीएन कॉर्पोरेट अक्टूबर 2020 में ये आयोजित किया गया था। भारतीय नौसेना के स्वदेशी युद्धपोत आईएनएस कोरा और आईएनएस सुमेधा के साथ साथ बांग्लादेश नौसेना के युद्धपोत बीएनएस अली हैदर और बीएनएस अब्बू उबेदा गश्त के दौरान पानी को छुएगा और कॉर्पोरेट के दौरान दोनों सेनाओं के समुद्री गश्ती विमान अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सीमा रेखा के साथ में संयुक्त गश्त भी करेंगे। चलिए India joint military exercise with other countries की हम बात करें तो जो गरुड़ शक्ति जो एक्सरसाइज है ये इंडिया और फ्रांस के बीच में होती है। जो इक्वेरिन जो एक्सरसाइज है ये इंडिया और मालदीव्स के बीच में होती है और मित्र शक्ति जो एक्सरसाइज है ये इंडिया और श्रीलंका के बीच में होती है। सूर्य किरण जो मैन्यूवर्स जो एक्सरसाइज है ये इंडिया और नेपाल के बीच में होती है। नोमेडिक एलिफेंट जो एक्सरसाइज है ये इंडिया और मंगोलिया के बीच में आयोजित होती है। फोर नंबर क्वेश्चन है, who has become the new prime minister of Australia? Australia के नए प्राइम मिनिस्टर कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है एंथनी अल्बनीज बने हैं। बीस का करेक्ट आंसर है। ऑस्ट्रेलिया की लेबर पार्टी के नेता एंथनी अल्बनीज ने देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है और अल्बनीज ने 9 साल के बाद सत्ता के लिए अपने इंतजार को खत्म करते हुए चुनाव में जीत का दावा किया और इसके साथ ही एंथनी अल्बनीज देश के इकतीसवें नंबर के जो प्रधानमंत्री है ये बने हैं।
और उनसठ वर्षीय नए प्रधानमंत्री ने कैनबरा के गवर्नमेंट हाउस में एक संक्षिप्त समारोह में शपथ ली है और पद ग्रहण करने वाली उनकी टीम के अन्य सदस्यों में शामिल है विदेश मंत्री पेनी वॉग, जो क्वाड शिखर सम्मेलन में अल्बानीज के साथ में शामिल होने वाले हैं। चलिए ऑस्ट्रेलिया की हम बात करें तो ऑस्ट्रेलिया की जो कैपिटल है ये कौन सी है? तो इसकी कैपिटल है कैनबरा और ऑस्ट्रेलिया की जो करेंसी है ये होती है डॉलर और इसे द्वीपीय महाद्वीप कहा जाता है। और जो गिब्सन और जो विक्टोरिया के मरुस्थल है ये कहाँ पे सिचुएटेड है? ऑस्ट्रेलिया के अंदर ही सिचुएटेड है। और ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि का देश कहा जाता है। जो ग्रेट डिवाइडिंग रेंज पर्वत श्रृंखला है ये भी ऑस्ट्रेलिया के अंदर सिचुएटेड है। और जो ऑस्ट्रेलिया का सबसे ऊंचा पर्वत है कोजियस्को जो पर्वत इसे कहा जाता है। और जो डाउन्स घास के मैदान होते हैं ये कहाँ पे होते हैं? ये भी ऑस्ट्रेलिया के अंदर सिचुएटेड होते हैं। और यहाँ के जो नए प्रेसिडेंट है ये कौन बन गए हैं? एंथनी अल्बनीज बन गए हैं। तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए टॉप फाइव इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट्स को हम रिवाइज कर लेते हैं। New president of South Korea तो ये बने हैं Yoon Suk Yeol. Rodrigo Chaves new president of which country तो ये कोस्टा रिका के जो है प्रेसिडेंट है। New prime minister of Slovenia तो ये है रॉबर्ट गोलोब है। हंगरी के प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो विक्टर ऑर्बान हंगरी के प्राइम मिनिस्टर बने हैं। और माल्टा के जो प्राइम मिनिस्टर है उनका नाम है Robert Abela. Five number question है who has inaugurated the North East Research Conclave 2022? North East Research Conclave 2022 का जो उद्घाटन है ये किसने किया है? तो ये किया है धर्मेंद्र प्रधान ने। डी इसका करेक्ट आंसर है। केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान ने आईआईटी गुवाहाटी में नॉर्थ ईस्ट रिसर्च कॉन्क्लेव 2022 का जो शुभारंभ है ये किया है। और अपनी टिप्पणी के अंदर श्री प्रधान ने कहा है कि सम्मेलन उद्योग, शिक्षाविदों और नीति निर्माताओं के बीच संबंधों को बढ़ाएगा और साथ ही संसाधन संपन्न पूर्वोत्तर क्षेत्र के राज्यों और देश में अनुसंधान, स्टार्टअप और उद्यमशीलता पारिस्थितिकी तंत्र को फिर से सक्रिय करेगा। और नॉर्थ ईस्ट रिसर्च कॉन्क्लेव में उद्यमी और शोध संस्थान अपने नवाचारों को प्रदर्शित कर सकते हैं और ये उत्तर पूर्व के लिए एक शानदार प्रयास है क्योंकि ये नीति निर्माताओं और उद्योग जगत के नेताओं और शोधकर्ताओं को एक मंच पर एक साथ रखता है। इस विशाल आयोजन का क्षेत्र के शैक्षिक क्षेत्र पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ेगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन है with which institution the Maharashtra state government has sign an MOU to tackle plastic pollution? Plastic प्रदूषण से निपटने के लिए महाराष्ट्र राज्य सरकार ने किस संस्थान के साथ में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए गए हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम स्विट्जरलैंड के साथ में। डिसीज का करेक्ट आंसर है। महाराष्ट्र जीडीपी के हिसाब से भारत का सबसे बड़ा राज्य और देश की वित्तीय राजधानी मुंबई का घर प्लास्टिक प्रदूषण से निपटने के लिए क्षेत्रीय प्रयासों को बढ़ावा देने के लिए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की ग्लोबल प्लास्टिक एक्शन पार्टनरशिप में शामिल हो गया है। प्लास्टिक प्रदूषण को खत्म करने के लिए राज्यव्यापी योजना तैयार करने के लिए साझेदारी महाराष्ट्र में वरिष्ठ नीति निर्माताओं, व्यापारिक नेताओं, नागरिक समाज संगठनों और विशेषज्ञों को एक साथ लाएगी। चले डब्ल्यू ई एफ की बात करें वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की, तो इसकी स्थापना 1971 के अंदर हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है ये कॉलगिनी स्विट्जरलैंड के अंदर है और इसके प्रेसिडेंट कौन है? तो क्लाउस स्वैब यहाँ के प्रेसिडेंट है। महाराष्ट्र की बात हुई है तो महाराष्ट्र से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट जान लेते हैं। The fourteenth edition of Hunar Haat took place in Mumbai. Maharashtra has launched a scheme to give personal loans of prisoners. जो जेल के कैदी है उनके लिए जो पर्सनल लोन है इसकी स्कीम यहाँ की गवर्नमेंट ने लॉन्च की है। Indian Army along with Maharashtra Police conducted Suraksha Kavach two exercise. Indian Army के साथ में मिलकर महाराष्ट्र जो पुलिस है इन्होंने एक एक्सरसाइज कंडक्ट कराई है जिसका नाम है Suraksha Kavach two. R I L open India's largest business and culture centre in Mumbai. Rajni Seth यहाँ के जो नए डीजीपी है ये बने हैं। Statue of Chhatrapati Shivaji Maharaj unveiled in Pune, तो इसका अनावरण जो है पुणे के अंदर किया गया है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, who has won the title of UEFA Europa Football League 2022? UEFA Europa Football League 2022 का जो खिताब है ये किसने जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये जर्मन क्लब आइंट्राख्ट फ्रैंकफर्ट के द्वारा ये जीता गया है। ए इसका करेक्ट आंसर है। डिटेल से बात करें तो जर्मन क्लब आइंट्राख्ट फ्रैंकफर्ट ने स्पेन के सेविले में पेनल्टी पर रेंजर्स को 5-4 से हराकर 42 साल में अपनी पहली यूरोपीय ट्रॉफी जीती है और स्कॉटिश क्लब रेंजर्स भी 1972 में कप विनर्स कप के बाद से अपना पहला यूरोपीय खिताब जीतने की कोशिश कर रहे थे। Kevin Trapp man of the match थे इसके अंदर और इस जीत में फ्रैंकफर्ट के लिए अगले सीजन में चैंपियन लीग में पहली उपस्थिति हासिल की है। Top five question related to football हम बात करें, चलिए top five questions related to football हम बात कर लेते हैं। Who has won the title of football tournament Italian Cup 2022? तो ये टाइटल किसने जीता है? इंटर मिलान एफसी के द्वारा जीता गया है। Who has won the title of Spanish football league La Liga 2022? तो ये जीता है रियल मैड्रिड एफसी के द्वारा।
Seventy fifth Santosh Trophy who has won the title of 2022 तो ये केरला के द्वारा जीता गया है। Who has won the title of Indian Super League 2021-22 तो ये हैदराबाद के द्वारा जीता गया है। Who has won the title of football tournament FIFA Club World Cup 2021 तो ये जीता है चेल्सी इंग्लिश क्लब के द्वारा। एट नंबर क्वेश्चन है where will the New Development Bank a multilateral bank of BRICS countries open its first regional office in India BRICS देशों के बहुपक्षीय बैंक न्यू डेवलपमेंट बैंक द्वारा भारत में अपना पहला क्षेत्रीय जो कार्यालय है, ये कहाँ पर खोला जाएगा? तो ये गुजरात के अंदर खोला जा रहा है। सी इसका करेक्ट आंसर है। शंघाई स्थित ब्रिक्स देशों का बहुपक्षीय bank New Development Bank Bharat में अपना पहला क्षेत्रीय कार्यालय Gujarat international finance tech city में खोलने वाला है, ताकि देश की ढांचागत और सतत विकास की जरूरतों को पूरा किया जा सके और भारत कार्यालय नई परियोजनाओं के विकास, कार्यान्वयन और निगरानी के द्वारा देश में अपनी उपस्थिति बढ़ाने पर ध्यान केंद्रित करने वाला है। एनडीबी के मौजूदा क्षेत्रीय कार्यालय नए भारत कार्यालय द्वारा पूरक होंगे और इसका अफ्रीका क्षेत्रीय केंद्र में जोहान्सबर्ग में खोला गया। सो पाउलो में अमेरिका का क्षेत्रीय कार्यालय 2019 में ब्राजील में एक उप कार्यालय के साथ में और 2020 में मॉस्को में यूरेशियन क्षेत्रीय केंद्र है। एनडीबी की जो स्थापना है, ये जुलाई 2014 में ब्रिक्स देशों, ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका के द्वारा की गई थी और तब से बांग्लादेश, संयुक्त अरब अमीरात, मिस्र और उरुग्वे बैंक में शामिल हो गए हैं और एनडीबी ने कुल 7.1 बिलियन डॉलर के निवेश की 21 भारतीय परियोजनाओं को अधिकृत किया है। एनडीबी की बात करें तो इसकी स्थापना 15 जुलाई 2014 को हुई थी और इसका हेडक्वार्टर शंघाई चाइना के अंदर है और इसके प्रेसिडेंट कौन है? तो ये है मार्कोस ट्राइजो। नाइन नंबर क्वेश्चन है who has been appointed by Paytm as its MD and CEO Paytm ने किसे अपने एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है विजय शेखर शर्मा को किया है। सी इसका करेक्ट आंसर है। विजय शेखर शर्मा को अगले पांच साल के कार्यकाल के लिए पेटीएम के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में अपॉइंट किया गया है। इनका कार्यकाल 19 दिसंबर 2022 से 18 दिसंबर 2027 तक रहने वाला है। और 197 कम्युनिकेशंस जो पेटीएम ब्रांड के तहत सूचीबद्ध है, इन्होंने मधु देवड़ा को 20 मई 2022 से 19 मई 2027 तक पांच साल के कार्यकाल के लिए कंपनी के अतिरिक्त निदेशक के रूप में नियुक्त करने की घोषणा की है। चलिए टॉप फाइव नेशनल अपॉइंटमेंट्स को हम रिवाइज करें। New president of Indian Pulses and Grain Association तो ये बने हैं Bimal Kothari. Chairman of National Minorities Commission तो ये है Iqbal Singh Lalpura. New chairman of Union Public Service Commission तो ये है doctor Manoj Soni. New director general of military operation तो ये है Manoj Kumar Katiyar. New principal scientific adviser to India तो ये है अजय कुमार सूद।
टेन नंबर क्वेश्चन है when was international biodiversity day 2022 celebrated अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है, ये 22 मई को मनाया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डिटेल से हम बात करें तो जैव विविधता के मुद्दों के बारे में जागरूकता और समझ बढ़ाने के लिए हर साल 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस या विश्व जैव विविधता दिवस मनाया जाता है और ग्रह के संतुलन को बनाए रखने के लिए जैव विविधता आवश्यक होता है और ये पारिस्थितिकी तंत्र सेवाओं की आधारशिला है जो पूरी तरह से मानव कल्याण से जुड़ी है और इस बार की जो थीम रखी गई है, ये रखी गई है building a shared future for all life. सभी जीवन के लिए एक साझा भविष्य का निर्माण इस बार की थीम रखी गई है। जैविक विविधता पर कन्वेंशन के सहमत पाठ को अपनाने के लिए सम्मेलन के नैरोबी अंतिम अधिनियम द्वारा 22 मई उन्नीस सौ बानवे को कन्वेंशन के पाठ को अपनाने का स्मरण करने के लिए दिसंबर 2000 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 22 मई को जो इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी डे है, इसके रूप में मनाने को अपनाया। टॉप डेज़ को रिवाइज करें तो 14 मई को हमने वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे मनाया है 15 मई को इंटरनेशनल फैमिलीज़ डे मनाया है 16 मई को इंटरनेशनल डे ऑफ़ लाइट और नेशनल डेंगू डे मनाया है 17 मई को हमने world telecommunication and information society day मनाया है 18 मई को इंटरनेशनल म्यूज़ियम डे और वर्ल्ड एड्स वैक्सीन डे के रूप में सेलिब्रेट किया है 20 मई को हमने वर्ल्ड बी डे और वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे मनाया है। और 21 मई को हमने एंटी टेररिज्म डे मनाया है और 22 मई को क्या मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी डे के रूप में मनाया जाता है। चलिए कल के जो एमसीक्यू है, उन्हें हम जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। फ़र्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के निजी सचिव कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है विवेक कुमार बने हैं, बीस का करेक्ट आंसर है। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, कौन सा bank Ageas Federal life insurance में अपना एक चौथाई शेयर बेचेगा? तो इसका करेक्ट आंसर है आईडीबीआई जो बैंक है, ये बेचने वाला है, सी इसका करेक्ट आंसर है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट की 8830 मीटर ऊंचाई पर दुनिया का सबसे ऊँचा मौसम स्टेशन किसने स्थापित किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी के द्वारा ये स्थापित किया गया है। ए इसका करेक्ट आंसर है। फोर नंबर क्वेश्चन है, किस देश ने अंतरिक्ष टेलीस्कोप के साथ दुनिया के पहले रहने योग्य ग्रह की खोज की योजना बनाई है? तो ये बनाई गई है चाइना के द्वारा। बीस का करेक्ट आंसर है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, wealth management platform wealth desk को कौन खरीदने वाला है? तो इसका करेक्ट आंसर है फ़ोन पे खरीदने वाला है। बीस का करेक्ट आंसर होगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, वर्ष 2022 में विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक कहाँ पर आयोजित की जाएगी? तो इसका करेक्ट आंसर है ये दावोस स्विट्जरलैंड के अंदर आयोजित की जाने वाली है। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। सेवन नंबर क्वेश्चन है, वित्त वर्ष 2022 में भारत को कितने अरब डॉलर का एफडीआई प्राप्त हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा 83.57 जो बिलियन डॉलर है, इसका एफडीआई प्राप्त हुआ है। एट नंबर क्वेश्चन है, किस भारतीय को प्रतिष्ठित हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है इंद्रजीत सिंह को ये दिया गया है, सी इसका करेक्ट आंसर है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, किस भारतीय कंपनी ने संयुक्त अरब अमीरात में होने वाली टी ट्वेंटी लीग में फ्रेंचाइजी हासिल की है? तो ये हासिल की है अडानी स्पोर्ट्स लाइन के द्वारा। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। टेन नंबर क्वेश्चन है, एकीकृत दिल्ली नगर निगम के नए आयुक्त कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ज्ञानेश भारती बने हैं। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये था कल का StudyGlows क्वेश्चन। भारतीय रेलवे का पहला केबल पुल कहां पर बनाया जा रहा है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा जम्मू एंड कश्मीर के अंदर ये बनाया जा रहा है। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये है आप लोगों के लिए आज का StudyGlows क्वेश्चन। चतुर्भुज सुरक्षा संवाद क्वाड लीडर्स शिखर सम्मेलन 2022 का जो आयोजन है ये कहां पर होगा? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। यह हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी, यहाँ जाकर आप उनकी ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं। I hope आपको ये सेशन पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो आप इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में। Thank you.